हेलो दोस्तों नमस्कार स्वागत है नौलेज आल अबाउट के इस वीडियो में मैं हूं स्रवड पटवा दोस्तों आपका जीमेल हो गुगल ड्राइब हो सोसल मीडिया हो या आपका इंटराइड मॉबाइल फोन हो आज कल इमेल जिन्दगी का एक हिस्सा बन गया है जिसके मीना कोई भी काम इंटरनेट से नहीं हो पाता ऐसे में यदि आप अपना जीमेल का पासवर्ड भूल जाते हैं तो काफी परसान होना पड़ता है मैं आप सभी को इस वीडियो में टिप्स एंट्रिक्स बताने वाला हूं जिसके माधहम से आप जीमेल का पासवर्ड आसानी से रिकवर कर पाएंगे इसी के साथ आज का यह वीडियो शुरू करते हैं सबसे पहले आपको अपने मोबाइल के और पीसी के ब्राउजर को ओपन करना है ओपन करने के बाद आपको जो है गूगल के सर्च बॉक्स में फोर्गेट जीमेल पासवर्ड पर क्लिक करना है वहा पर क्लिक करने के बाद आपको जो है यहां पर अपना इमेल आईडी टाइप करना है उसके बाद नेक्ट बटन पर क्लिक करना है नेक्ट बटन पर क्लिक करने के बाद आपको जो है इस प्रकार का मैसेज डिस्प्ले करेगा इसमें यह यह बोलता है कि आपने अब तक अपन इमेल आईडी का पासवर्ट कितनी बार चेंज किये हैं, जितनी बार चेंज किये हैं, उसमें से एक भी आप यहाँ पे एंटर लाश्ट पासवर्ट पे क्लिक करना है, यदि वो भी आपको याद नहीं है, तो try another way पे क्लिक करें, try another way पे क्लिक करने के बाद आपको इस प्रकार का मैसेज डिस्प्ले करेगा, क्या आप यह इमेल आईडी किसी another phone में यूज किये हैं, यदि यह यूज किये होंगे, तो आपके mobile के स्क्रीन पर एक options हो कर रहा होगा, डिस्प्ले करेगा, इस्क्रीन पर, notification एरिया जो होता है, वहाँ पर आपको yes जब क्लिक करेंगे, तो आपका यहाँ से on lock हो जाएगा, यदि आपका यह mobile phone नहीं है, तो उसके बाद try another way पे क्लिक करेंगे, उसके बाद आप जब email id बना रहे थे, तो उस time आपने एक recover email id दिया होगा, यदि वह recover email id यहाँ पर डिस्प्ले करेगा, यदि यह email id भी आपका use में नहीं है, तो try another way पे क्लिक करेंगे, इस परकार एक और आपको notification आएगा step, देखे बार बार Google जो चाहता है कि आप अपने account को recover कर ले, हर बार एक नया step दे रहा है, इसमें आपका जो है mobile number का दिया है, जब आप account बनाते हैं, तो उसमें एक mobile number देते हैं, तो वह mobile number का last two digits आपको यहां पे show करेगा, यदि यह आपका mobile number है, तो text या call पे जब क्लिक करेंगे, तो एक code जाएगा, उस code को जब enter करेंगे, तो आपका new password बनाने का option आएगा, यदि यह भी नहीं है, यूज में नहीं है, यदि आपका mobile number दूसरे का है, तो I do not have my phone पे क्लिक करना है, उसके बाद आपको enter email id, यू need some times to review your request, इसमें एक ऐसा email id देना है, जिसके माध्याम से Google Gmail आपसे संपर कर सकें, उसमें यदि आप जो account बनाने समय आपका data दिये है, नाम जरम थी थी जो भी, उसको जब आप सही बता पाएंगे उसको, तो आपका जो है account को recover कर देगा हो, तो यदि यह भी नहीं है, तो try another way पर जब प्लिक करेंगे तो आपका verification, इतना सारा step यदि नहीं है, तो फिर आपका account recover कर पाना बहुत मुश्किल है, to help keep your account secure, Google needs to confirm this account belong to you, to recover your, इस प्रकार को जो है, money questions are can you, इतना सारा step आने के बाद भी यदि आप अपना information नहीं दे बाते हैं, तो आपका account recover कर पाना मुश्किल है, तो इस तरह मैं आपको जो step था कि जो जैसे mobile number email ID उसको मैं बता रहा हूं कि किस परकार हो पाएगा, इस तरह देखिया मैंने email ID टाइप कर दिया है, उसके बाद next button पर click कर रहा हूं, उसके बाद more way to sign in पर click कर रहा हूं, mobile phone में मेरा connect है कि तो mobile phone से नहीं बता रहा हूं आपको, forget password पर click करना है, उसके बाद time another way पर फिर से यूज़ करना है, उसके बाद tab option फिर से रहा है, time another way यह देखिया, email ID जो है, email ID वाले पर मैं click कर रहा हूं, send, उसके बाद आपके email पर एक code जाएगा, code जाने के बाद जो है आपको, उस code को यहां पर enter करना है, enter करने के बाद, next button पर click करना है, उसके बाद देखिये, create password का option आपके, create new strong password, minimum 8 character का बनाना है, at least one capital, one small, symbolic और digit अंको का इस्तमाल करके आप अपना strong password बना लेंगे, इस तरह से जो password आप बनाएंगे, इसको कहीं पर आप save करके रख लिजे, उसके बाद save password पर click करना है, उसके बाद जो है आपका, यहां पर account जो है login हो जाएगा, यहां पर एक चीज़ ध्यान दिजेगा, sign in and recovery option पर two step का एक option दिया होता है, उस option को आप लोग जो issue है, यहां पर एक देखे, इस पर करका दिखा रहा है question mark यानि कि एक issue है उसको आप लोग verification कर ले जाएगा, इस परकार मैंने आपको अपने Gmail account में email account को recover कैसे करना है बता दिया है, इसी के साथ इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं एक अलग वीडियो में अलग topic के साथ, और account recover करने से करने में कोई दिकत आता हो तो आप comment session में comment केजिए, और जो लोग मेरे चैनल पर पहली बारा है वो मेरे चैनल को like करें, share करें and subscribe करें और साथ ही आइकान को भी click करें ताकि हमारे द्वारा देखें हर notification आपको जल्दी मिलती रहे, थैंक्स पर वाचिंग